हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु। आपको दिख रहा होगा कि मैंने इतने टेस्टी वाले आलू से ये रेसिपी बनाई है, यानी पोटैटो वेजीज, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार है। आइए फटाफट से वीडियो में देख लेते हैं कि मैंने इसको कैसे बनाया है। मेरी फ्रेंड की बेटी का बर्थडे था तो उसने बहुत सारे आलू उसके बच गए थे, तो उसने बड़े बड़े आलू मुझे दे दिए थे। तो मैंने सोचा इसका क्या करें, कुछ ना कुछ यूज़ तो कर ही लेते हैं। तो मैं इसके बना रही हूँ पोटैटो वेजीज। मैंने आलू को पहले छील लिया है, फिर उसको पानी में डाल दिया और ऐसे मोटे मोटे पीसेस में कट कर लिया है। ये देखिए इस तरह से, ना बहुत मोटा रखिएगा ना बहुत पतला रखिएगा। अब आपने क्या करना है कि मैंने गैस पर एक पतीला रख दिया है, उसमें रख दिया है पानी। जब वो अच्छी तरह से बॉईल हो गया ना, अब उसमें डाल देती हूँ ये आलू, साथ में डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक। इसमें एक आधा आलू भी चला गया है बीच में, कोई बात नहीं, उसको निकाल के उसको भी कट कर लेते हैं। और बस तेज़ आंच पे आपने इसको बॉईल कर लेना है कम से कम पाँच छः मिनट तक। बस पाँच छः मिनट बाद मैं इसको निकाल रही हूँ। ये हल्के हल्के से उबल गए हैं, यानी बिल्कुल गले नहीं है, अभी ये हल्के से कच्चे हैं। इधर मैंने गैस पे कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है और उसको गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। अब हम बनाते हैं अपने आलू को कोट करने के लिए एक बढ़िया सा मसाला। मैंने एक बाउल में हाफ बाउल भर के मैदा डाल लिया है, दो टेबल स्पून डाल दिया है इसमें मैंने अरारोट पाउडर यानी कॉर्नफ्लोर या अरारोट जो भी हो आप डाल दीजिए। थोड़ा सा डाल दीजिए चिली फ्लेक्स, थोड़ी सी काली मिर्च डाल देती हूँ, थोड़ा सा नमक और ये ऑरिगेनो। ऐसे इसके पैकेट आते हैं, अगर आपके पास बॉटल नहीं है पूरी वाली तो आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो पैकेट है ना मार्केट में मिल जाते हैं। और साथ में डाल दीजिए बारीक बारीक काट के हरा धनिया। ये हरा धनिया मैंने अपने घर में गमले में उगाया था, इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। मार्केट से जो हम धनिया लाते हैं ना उसकी खुशबू इतनी बढ़िया नहीं होती है। तो ऐसी थोड़ी थोड़ी सब्जियाँ मैं गमले में उगा लेती हूँ, बहुत ज़्यादा जगह तो नहीं है मेरे पास, लेकिन उसमें मैं जैसे हरा धनिया, हरी मिर्च, टमाटर, पालक, ऐसी थोड़ी थोड़ी सब्जियाँ मैंने उसमें उगाई हुई हैं। बस अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें डाल देते हैं अपने ये आलू जो मैंने हल्के से बॉईल करके रखे हैं, और इनको चम्मच से आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि जो ये मैदा, अरारोट और मसालों की कोटिंग है ना, ये इसके ऊपर अच्छी तरह से आ जाए। तो ये देखिए बढ़िया तरीके से आलू हमारे कोट हो गए हैं। इसको थोड़ा सा उछाल भी देती हूँ ताकि जो हल्की फुल्की कोटिंग इसमें रह गई है वो लग जाए। तो ये देखिए बढ़िया से कोट हो गए ना हमारे आलू। बस अब आपने क्या करना है कि अब इसको निकाल लीजिए इसके अंदर से हल्का सा झाड़ कर, ताकि जो एक्स्ट्रा कोटिंग है ना वो आपकी निकल जाए। बस सारे आलू को हम निकाल लेंगे। देखिए सारे आलू हमारे अच्छी तरह से कोट हो गए हैं। अब ये जो बच गया है ना, इसमें हम पानी डाल के इसका एक घोल बना लेंगे, यानी एक बैटर बना लेंगे। एक बार में आप पानी मत डालिएगा, एक बार मैं ऐसे गलती कर चुकी हूँ कि मैंने एक बार में इसमें पानी डाल दिया था, इसमें इतने सारे लम्स आ गए थे ना कि मुझे बहुत डिफिकल्टी हुई थी। बिल्कुल आप ऐसा मत कीजिएगा, आप थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाइए और इसका घोल बनाते जाइए, यानी एक बढ़िया सा बैटर बन के रेडी हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने कैसा बैटर बनाया है। तो इतने सारे आलू मेरे पास थे तो मुझे समझ नहीं आ रहा था क्या करूँ, तो मेरे बच्चों ने मुझे आइडिया दिया कि मम्मा इसके पोटैटो वेजीज बना लो जो बहुत बढ़िया लगते हैं। तो मैंने कहा चलो आलू का यूज़ तो करना ही है, तो उसके हम पोटैटो वेजीज बना लेते हैं। ये घोल मैंने बना लिया है, ना ये बहुत गाढ़ा है और ना ये बहुत पतला है।
उधर हमारा तेल भी आपको देखिए बिल्कुल बढ़िया सा गर्म हो गया है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना तो गैस की आंच को कर दीजिए मीडियम और फिर अपने ये जो हमने आलू को कोट किया था ना, इनको इसमें डिप करते जाइए और डालते जाइए। बस आपने मीडियम फ्लेम पर इनको बढ़िया सा क्रिस्पी सा कर लेना है फ्राई। ये देखिए एक एक करके मैं डालती जा रही हूँ। बहुत हाई फ्लेम पे इसे मत कीजिएगा क्योंकि जो हमने आलू काटे ना थोड़े से मोटे हैं तो मीडियम फ्लेम पे ये अच्छी तरह से गल जाएँगे। जब आपको थोड़ी देर में लगे कि ये हल्के हल्के से क्रिस्पी हो गए हैं तो इनको आप उलट पुलट कर दीजिए। तो बढ़िया तरीके से ये सिक रहे हैं, खाने में ये बहुत टेस्टी बने थे फ्रेंड्स। ये देखिए बढ़िया से क्रिस्पी होने शुरू हो गए हैं ना, तब तक आप क्या कर लो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक के बटन को प्लीज़ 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 एक बार हिट ज़रूर कर दो और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। जो लोग फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं ना, वो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये देखिए कितने क्रिस्पी बन के रेडी हो गए हैं। ये ऐसे ही सॉस में लगा के खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। मेरे बच्चे तो किचन में मेरे पीछे ही खड़े हुए हैं और उनका मन हो रहा है कि बस फटाफट से ये बने और मैं खा लूँ। तो दो चार तो बच्चे मेरे सॉस के साथ ऐसे ही खा गए इसको। फिर मैंने उनको भगा दिया, मैंने कहा पोटैटो वेजीज इसके बनने, रुक जाओ भाई। ये मैंने लिए कुछ सब्जियाँ, जैसे शिमला मिर्च को मोटा मोटा कट कर लिया है, प्याज को ऐसे मैंने इसके जो प्याज काट के उसके ना ऐसे डाइस निकाल लिए हैं, थोड़े से अदरक, थोड़ा लहसुन, इसको भी बारीक बारीक कट कर लिया और ये हरी मिर्च है दो, इसको भी काट लिया है। ये हरी मिर्च भी मैंने अपने गमले में उगाई थी, बड़ी दिखी है ये। तो बस मैंने जो एक पैन ले लिया है उसमें डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल, जिसमें मैंने आलू को फ्राई किया था ना, उसी में से थोड़ा ऑयल निकाल के इसमें डाल दिया है। अब मैं सबसे पहले इसमें डाल दूंगी लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, जिनको मैंने बारीक बारीक कट किया है। मिर्च को बारीक नहीं कट करिएगा, मिर्च को ऐसे साबुत ही रखिएगा ताकि अगर बच्चे मिर्च ना खाना चाहें तो निकाल भी सकते हैं। बस उसका फ्लेवर आ जाए इसमें, हल्का सा इसको भून लीजिए बस एक मिनट तक, ज़्यादा भूनने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब आप इसमें डाल दीजिए बारी बारी से अपनी सब्जियां, जैसे मैंने प्याज लिया था एक ना, उसको इस तरह से डाइस में कट कर लिया, उसकी पंखुड़ियों को अलग कर दीजिएगा। साथ में लिए मैंने कैप्सिकम, उसको लंबा लंबा कट कर लिया है, थोड़ी गाजर ली है। और गैस की फ्लेम को फ्रेंड्स बिल्कुल हाई रखिएगा क्योंकि सब्जियां ना हमें इसमें क्रंची क्रंची चाहिए। जब ये सारा कुछ अच्छी तरह से भुन जाए, दो तीन मिनट तक बस इसको फ्राई करिए, इसको गलाना बिल्कुल भी नहीं है। सबसे लास्ट में आप इसमें डालिएगा पत्ता गोभी, क्योंकि जो पत्ता गोभी है ना वो बहुत जल्दी गल जाता है और पत्ता गोभी क्रंची क्रंची अच्छा लगता है। बस लास्ट में इसमें पत्ता गोभी डाल दीजिए और उसको भी तेज़ आंच पे बढ़िया तरीके से फ्राई कर लीजिए। खुशबू फ्रेंड्स बहुत अच्छी आ रही है। मेरे बच्चे मेरे साथ ही खड़े हैं, वो बोल रहे हैं मम्मा का वीडियो जल्दी से शूट हो और हमें ये खाने को मिल जाए बस। और इसमें हल्का सा डाल दीजिए नमक, क्योंकि नमक हमने आलू उबालते समय में भी डाला था और जो हम सॉसेस डालेंगे उसमें भी नमक होता है, तो नमक थोड़ा ध्यान से डालिएगा। बस हल्का सा नमक डाला है मैंने इसमें ताकि सब्जियों में हल्का सा नमक आ जाए, सब्जियां जो है ना फीकी फीकी सी ना लगे। अब बारी आती है इसमें हमारे कुछ मसाले और सॉस डालने की। इसको चटपटा बनाना है भाई ताकि ये बढ़िया सा बन जाए। और इसमें साथ में डाल दीजिए थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च और साथ में डाल दीजिए थोड़े से चिली फ्लेक्स, इससे इसमें बहुत बढ़िया चटपटा वाला फ्लेवर आ जाएगा। इसको मिक्स कर दीजिए और साथ में इसमें आप डाल दीजिए शेजवान सॉस। शेजवान सॉस जो मार्केट में आता है ना, अगर आपके पास बॉटल नहीं है तो मार्केट में दस रुपये का सैशे भी आता है, आप वो ले लो और उसमें से दो टेबल स्पून निकाल के इसमें डाल दो और साथ में डाल दो टोमेटो केचप।
एक टेबल स्पून भर के। बस, अब इसमें और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, इसको अच्छे से मिक्स कर लो। गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई रखिएगा फ्रेंड्स, ताकि आपकी सब्ज़ियाँ जो है ना गल ना जाएँ, क्योंकि अगर आप धीमे रखोगे तो आपकी सब्ज़ियाँ गलनी शुरू हो जाएँगी। और अब डाल दीजिए इसमें अपने ये जो आलू हमने फ्राई करके रखे थे ना टेस्टी वाले, बस, और इसको कर दो मिक्स। ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, ना ज़्यादा इसको भूनना है, बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है ताकि जो मसाला है ना बनाया है हमने सॉसेज वाला, वो इसके ऊपर लिपट जाए। इतने टेस्टी लग रहे हैं ना देखने में और खाने में फ्रेंड्स, ये बहुत टेस्टी बने थे। मेरे कहने पर आप एक बार इसे बना के देखना, आपके घर में सब आपके फ़ैन होने वाले हैं। तो ये देखिए बढ़िया से हमारे पोटैटो वेजीज हो गए हैं बन के रेडी। मेरे बच्चों ने एक हाथ निकाल के इसमें से फोक लगा के खा भी लिए। और साथ में डाल दीजिए थोड़ा सा हरा प्याज और हरा लहसुन होता है ना, उसको बारीक बारीक कट करके। ये भी मैंने अपने घर में गमले में उगाया हुआ था। घर पे थोड़ी थोड़ी सब्जियां ऐसे उगा लो ना तो आसान रहता है, जब भी ज़रूरत है थोड़ी सी तोड़ी और डाल ली, और घर की सब्जियों की बात ही अलग होती है। तो बस इसमें हल्का सा हमने डाल दिया है और साथ में हरा धनिया। अगर आपके पास हरा प्याज और लहसुन नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, आप सिर्फ हरा धनिया डाल दीजिए। तो बस बिल्कुल रेडी हो गए है, उसको फटाफट से सर्व कर दीजिए। तो बन के हो गए ना रेडी। तो आप भी इसे मेरे कहने पर ट्राई कीजिएगा। जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.